हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr Navin Agrawal। मैं एक इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट और गुजरात के वलसाड और वापी ज़िले में प्रैक्टिस करता हूं। आज हम बात करेंगे अपनी सीरीज़ कार्डियक मेडिसिन्स के बारे में जो हमने रिसेंटली स्टार्ट किया। आज बात करेंगे clopidogrel के बारे में। रिसेंटली काफ़ी लोगों ने हमें स्पेसिफिक ड्रग्स के बारे में पूछते हैं कि ये ड्रग दे रहे हैं, ये सही है कि नहीं है। तो हमने प्लान किया कि जितने भी कार्डियक कॉमन मेडिसिन हैं उनके बारे में एक सेपरेट वीडियो करते हैं, ताकि जिन लोगों को भी जो सेपरेट मेडिसिन चल रही है आप उसके बारे में देख सकते हैं, जान सकते हैं और आ, उसके इफ़ेक्ट्स और side effects को समझ सकते हैं। आपको के केस में वो यूज़ क्यों हो रही है, उसका क्या बेनिफिट्स है, रिस्क है, उसको आप समझ सकते हैं। तो आज का टॉपिक है clopidogrel के बारे में। जिन लोगों को भी ये मेडिसिन चल रही हो वो रिक्वेस्ट करूंगा कि उस टॉपिक को डिटेल में एंड तक देख सकते हैं। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा करने से हमें चैनल को कंटिन्यू करने के लिए इंस्पिरेशन और मोटिवेशन मिलती है। जो लोग इस कंटेंट को इंग्लिश में देखना चाहते हैं उनके लिए recently Dr Navin Agrawal cardio care English करके हमने चैनल स्टार्ट किया। आप उस कंटेंट को इंग्लिश में भी देख सकते हैं। हम उस कंटेंट को थोड़े टाइम में इंग्लिश में अपलोड करेंगे। और आ, जो लोग हमारे की कोई कमेंट्स, क्वेरी, सजेशंस है या कोई और टॉपिक्स पर अगर आप चाहते हैं वीडियोस बनाएं या आपके पेशेंट रिलेटेड कोई क्वेरीज है तो नीचे कमेंट बॉक्स में उनके बारे में बताइए। मेजॉरिटी ऑफ द टाइम आपको प्रयास करेंगे कि आपके कमेंट्स, आपके प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करें। आज का टॉपिक है clopidogrel के बारे में। Clopidogrel बेसिकली एक खून पतला करने की दवाई है। ये बॉडी के P two Y twelve receptor पे एक्ट करती है, जो कि प्लेटलेट्स का एक फैक्टर, एक रिसेप्टर है। उसको एक्ट करके उसको इरिवर्सिबली बाइंड करके उसका एक्शन को ख़त्म कर देती है, जिसकी वजह से प्लेटलेट का एग्रीगेशन या चिपकना या प्लेटलेट का एक्शन बंद हो जाता है। प्लेटलेट बेसिकली ब्लड का एक तत्व है जो खून को गाढ़ा करता है, जो खून में clotting को ट्रिगर करता है। जब भी कोई चोट लगती है, इंजरी होती है या कोई भी जगह पे प्रॉब्लम होती है तो प्लेटलेट वहाँ पे जाके ब्लड को इकट्ठा करता है ताकि ब्लीडिंग ना हो। पर प्लेटलेट अगर ओवर एक्टिव हो जाते हैं तो खून गाढ़ा हो जाता है, जिसकी वजह से हार्ट अटैक आने का चांस बढ़ जाता है। ज़्यादातर स्टडीज़ ने ये शो किया है कि प्लेटलेट का एक्टिवेशन ही हार्ट अटैक आने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट कारण है। तो इसलिए प्लेटलेट को इनहिबिट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, खासकर अगर किसी पेशेंट को ऑलरेडी हार्ट अटैक आ चुका हो या नलियों का ब्लॉकेज की बीमारी हो या पहले उनको लकवा आ चुका हो या कोई भी इस तरह की बीमारी है जिसकी वजह से उनको खून पतला रखने की ज़रूरत है। जिनको वैल का प्रॉब्लम है, atrial fibrillation है या जिन लोगों को पल्मोनरी embolism या डीप वेनस thrombosis है, उनमें ज़्यादातर हम एंटीकोएगुलेंट मेडिसिन को यूज़ करते हैं। एंटीकोएगुलेंट मेडिसिन थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है और उसमें थोड़ा अलग तरह के फैक्टर्स पर वो एक्ट करती है। पर जिन लोग को भी एंटीकोएगुलेंट मैकेनिज्म वाले मेडिसिन के लिए अगर कोई मनाही है या ब्लीडिंग रिस्क बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे भी हम ये clopidogrel मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। वैल्व वाले पेशेंट्स में भी एंटीकोएगुलेंट के साथ में भी इसको यूज़ कर सकते हैं ताकि खून थोड़ा तो पतला रहे, क्योंकि एंटीकोएगुलेंट्स थोड़े कंपेरेटिवली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मेडिसिन रहते हैं। तो बेसिकली इसका इंडिकेशन ये है कि जिसको भी अगर खून पतला रखने की ज़रूरत है, चाहे हार्ट अटैक की वजह से चाहे ब्लॉकेजेस की वजह से, उनको दिया जाता है। ये यूजुअली किसी को हार्ट अटैक नहीं आया हो तो पहले से प्रोफाइलैक्टिकली चालू ज़्यादातर नहीं करते हैं। मतलब कई लोग हमें पूछते हैं कि साहब हार्ट अटैक नहीं आया है, आ, कोई ब्लॉकेज भी डायग्नोज नहीं हुआ है, अब फ्यूचर में ना हार्ट अटैक आए इसके लिए हम ले सकते हैं क्या दवाई? तो उनके लिए ये दवा नहीं है। जिन लोग को ब्लॉकेज डायग्नोज हो चुका है या जिन लोग को ऑलरेडी सिग्निफिकेंट हार्ट अटैक आने का ज़्यादा रिस्क है उनको ये दिया जाता है। इसका रीज़न ये है कि ये दवा से हर वर्ष में लगभग एक परसेंट पेशेंट को सिग्निफिकेंट ब्लीडिंग हो सकता है, जो कि खांसी में, उल्टी में, मोशन में कहीं पर भी ब्लीडिंग हो सकता है। बहुत किस्मत खराब हो तो ब्रेन में भी हो सकता है। तो वैसे केसेस में क्या है, ब्लीडिंग रिस्क सिग्निफिकेंट हो जाता है, जिसमें कई बार लोगों को जान का खतरा भी हो सकता है। तो बिना कारण के ये दवा नहीं दी जाती। अगर स्पेसिफिक इंडिकेशन होता है जहाँ लगता है कि पेशेंट को इससे फ़ायदा होगा, वहीं पे इस दवा को दिया जाता है। अदरवाइज ये दवा को ऐसे प्रोफाइलैक्टिकली नहीं दे सकते कि चलो हार्ट अटैक बच जाएगा इसीलिए हम दे रहे हैं, वैसा नहीं होता। अगर आपको रिस्क फैक्टर्स है सिग्निफिकेंट तो डॉक्टर के साथ कंसल्टेशन करके आप उसको ले सकते हैं, पर वो प्रॉपरली डॉक्टर के साथ पूछ कर ले, अपने ओवर द काउंटर हिसाब से दुकान से खरीद के खा लिया वैसी वाली दवा नहीं है। हार्ट अटैक के पेशेंट्स में जब पेशेंट को सडन हार्ट अटैक आता है तब भी इस दवा का इंडिकेशन बनता है। वहाँ पे इस दवा को हम इमरजेंसी के हिसाब से देते हैं। घर पे पेशेंट को रिकमेंड किया जाता है कि clopidogrel की चार टैबलेट यानी कि 75 मिलीग्राम्स की चार टैबलेट 300 मिलीग्राम वो एक बार में ले ले। तीन सौ मिलीग्राम टैबलेट लेने का एक थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है कि असर करने में छः से चौबीस घंटे लगते हैं, उतने देर में कई बार हार्ट अटैक के पेशेंट्स उससे पहले भी डिटोरिएट हो जाते हैं। तो उसमें रिकमेंडेड ये होता है कि कई बार अगर पेशेंट को बड़ा हार्ट अटैक है और पेशेंट को ब्लीडिंग रिस्क कम है तो 300 के बदले आप 600 मिलीग्राम ले लीजिए, यानी 75 मिलीग्राम्स की आठ टैबलेट ले लीजिए, तो वो उसका असर दो से छः घंटे के अंदर चालू हो जाएगा, तो थोड़ा फास्टर ऑनसेट चालू होगा। पर ऑब्वियसली जितना ज़्यादा डोज लेंगे तो थोड़ा ब्लीडिंग का रिस्क बढ़ जाएगा। तो अगर हार्ट अटैक आपको कंफर्म है और आपको पता है कि हार्ट अटैक आया और अब तक आपको clopidogrel नहीं चल रही है, तो आपको ये चार टैबलेट या आठ टैबलेट ले लेनी चाहिए। पहले से चल रही हो तो उसमें रीलोड करने का या फिर से ये लोडिंग डोज को दोबारा लेने का उतना मतलब नहीं है। जो लोग भी पहली बार अगर ये मेडिसिन को चालू करते हैं तो डॉक्टर्स उनको एक बार में चार टैबलेट लेने को बोलते हैं, उसके बाद फिर रेगुलर बेसिस पे 75 मिलीग्राम्स का एक टैबलेट लेने को बोलते हैं। कुछ केसेस में आ, कुछ डॉक्टर्स ये प्रेफर करते हैं कि इसको डबल डोज में देते हैं और फिर बाद में सिंगल डोज कर देते हैं। उसका बेसिकली रीज़न ये है कि 75 मिलीग्राम्स हालांकि सिंगल डोज ही रिकमेंडेड है, पर कई बार लोगों को ऐसा लगता है कि दवा कितनी इफेक्टिव होगी कितनी नहीं, क्योंकि थोड़ी सी वीक दवा है कंपेरेटिवली प्रासुग्रेल और टिकाग्रेलर के कंपेयर से ये थोड़ी सी वीक दवा है, तो इसलिए कई बार लोग इसको 75 मिलीग्राम्स की दो टैबलेट देते हैं हार्ट अटैक के कुछ दिनों बाद तक, खासकर हाई रिस्क पेशेंट्स में एक दो महीने के लिए या चार महीने के लिए डबल टैबलेट भी दे सकते हैं। पूरी तरह गलत नहीं है, पर लेकिन 75 मिलीग्राम्स एक बार दिया जाए तो भी सफिशेंट है।
आ, जिन लोगों को भी पहले बहुत सिग्निफिकेंट ब्लीडिंग हुआ है या ब्लीडिंग रिलेटेड प्रॉब्लम्स हुई है, उम्र ज़्यादा है, मल्टीपल ब्लीडिंग रिस्क फैक्टर्स है, बॉडी वेट बहुत कम है, ब्रेन की कोई बीमारियां हैं, वहाँ पे इस दवा का मनाही है। आ, जिन लोगों को इस दवा का पहले का कोई एलर्जिक रिएक्शन है उनके लिए भी इस दवा का कॉन्ट्रा इंडिकेशन है। आ, इसका इफेक्ट ज़्यादातर ये रहता है कि खून को पतला करता है, यानी प्लेटलेट्स को ये एक्शन को पूरी तरह से इनहिबिट कर देता है और पाँच दिन तक इसका लगभग इफेक्ट रहता है। यानी आज आपने दवा दी तो खून पतला पाँच दिन तक रहेगा, पर इसका ऑब्वियसली ये मतलब नहीं है कि आप एक दिन लो एक दिन छोड़ो तो खून पतला ही रहेगा, वैसा नहीं है। नहीं तो क्या है, इफेक्ट फ्लक्चुएट होता रहता है, क्योंकि पाँच छः दिन के बाद बॉडी नए प्लेटलेट्स बना के नए प्लेटलेट्स स्ट्रीम में इंट्रोड्यूस कर देती है, जिसकी वजह से जो प्लेटलेट्स को ये टैबलेट ने ख़त्म कर दिया, ख़राब कर दिया, वो प्लेटलेट्स जो है रिप्लेस हो जाते हैं। तो अगर आप दवा को मिस करते हैं या बंद करते हैं तो ऑन एन एवरेज मानकर चल सकते हैं कि हर बीतते दिन के साथ उसका इफेक्ट कम हो जाएगा, पर थोड़ा-थोड़ा इफेक्ट पाँच दिन तक चलता है। तो अगर आपको कोई और सर्जरी प्लान करनी हो या कुछ और चीज़ के लिए आपको दवा बंद करनी हो तो दवा का असर आपको मान के चलना पड़ता है कि पाँच दिन चलेगा। कोई भी सर्जरी आप जो प्लान करते हैं वो चार से पाँच दिन के बाद कर सकते हैं। इसके side effects में वैसे बहुत सिग्निफिकेंट side effects नहीं है सिवाय ब्लीडिंग के। अगर किसी की किस्मत ख़राब हो तो ब्लीडिंग हो सकती है। खांसी में, उल्टी में, मोशन में अगर किसी को थोड़ा बहुत ब्लीडिंग होता है तो वो मैनेजेबल है। किसी किसी को स्किन में थोड़े चकत्ते पड़ जाते हैं, डॉट्स पड़ जाते हैं, वो भी मैनेजेबल है। इसको इकाइमोटिक स्पॉट्स बोलते हैं। आ, कि पेटेकियल लेजन्स भी बन सकते हैं, छोटे छोटे डॉट्स जैसे होते हैं। अगर ऐसा कुछ बने तो आपको डॉक्टर के साथ डिस्कस करना चाहिए, और अगर बहुत ज़्यादा सीवियर ब्लीडिंग हो तो फिर कई बार दवा बंद भी करनी पड़ती है। उसको थोड़े टाइम को बंद करके फिर से कभी-कभी रीस्टार्ट करते हैं, कई बार रीस्टार्ट नहीं भी करते हैं। वो डिसीजन ऑब्वियसली आपको डॉक्टर के साथ डिस्कस करके ही लेना पड़ेगा। वो डिसीजन अपने लेवल पे खुद से बंद मत करिए, नहीं तो बंद करने में अगर खासकर आपको हार्ट अटैक फ्रेश है या स्टेंट फ्रेश है तो उसमें आपको दिक्कत होने का चांस ज़्यादा रहेगा। पहले चार छः महीना बिल्कुल भी एक दिन भी दवा को मिस नहीं करना चाहिए। आ, इसके डेंजरस side effects में ये है कि बाई चांस अगर किसी की किस्मत खराब हो और ब्रेन में ब्लीडिंग हो जाए तो फिर उसको मैनेज करना बहुत मुश्किल पड़ता है। बाकी कहीं पे भी अगर ब्लीडिंग हो जाए तो उसको आप रोक सकते हैं, दवा से कम कर सकते हैं उसका इफेक्ट, और ज़्यादातर उसमें जान का खतरा नहीं होता। पर ब्रेन में अगर ब्लीडिंग हो जाए तो फिर जान का खतरा भी होता है और फिर लोगों को लॉन्ग टर्म प्रॉब्लम्स भी आती है। तो अगर ब्रेन में किसी को ब्लीडिंग हो तो उनको थोड़ा ज़्यादा सतर्कता रखने की ज़रूरत है। आ, वहाँ पे दवा को हमेशा के लिए फिर बंद भी कर दिया जाता है और फिर ब्रेन के लिए अलग से ट्रीटमेंट भी करना पड़ता है। इसके इंटरेक्शंस कुछ हैं, कुछ मेडिसिन जैसे कि पुराने जनरेशन की जो खून ये एसिडिटी की दवाएं ओमिप्राजोल वगैरह, उसके साथ इसका इंटरेक्शन बोला जाता है कि लिवर पे क्या है, नॉर्मली ये ड्रग लिवर में कन्वर्ट होती है एक्टिव फॉर्म में, इसको प्रो ड्रग फॉर्म बोलते हैं कि जब वो हम देते हैं तो पहले लिवर में जाती है, लिवर में कन्वर्ट होती है एक्टिव फॉर्म में, उसके बाद असर करती है। इसीलिए इसको असर करने में बाकी दवाइयों के कंपैरिजन में ज़्यादा टाइम लगता है और इस दवा का इस वजह से काफ़ी केस में रेजिस्टेंस भी देखने मिलता है। जो लोग डायबिटिक हैं या जो लोग को clotting के ज़्यादा टेंडेंसी, उसमें कई बार ये दवा का रेजिस्टेंस है ऐसा भी हो सकता है, यानी आप टैबलेट दो और अंदर जाके कोई असर ना करे, ऐसा भी हो सकता है। तो वैसे केसेस में कई बार दिक्कत हो जाती है। तो इसीलिए एंजियोप्लास्टी के तुरंत बाद या हार्ट अटैक के तुरंत बाद ज़्यादातर जिन लोगों को स्टेंट डाला गया है उनको न्यूअर एंटीप्लेटलेट्स ज़्यादा प्रेफर किए जाते हैं, जैसे टिकाग्रेलर और प्रासुग्रेल, ताकि उनको अगर ड्रग का रेजिस्टेंस अगर उनकी बॉडी में हो तो फिर उनको ऐसा नहीं हो कि हार्ट अटैक आ जाए। और दूसरा, ये ड्रग का रेजिस्टेंस को डायग्नोज करना भी बड़ा मुश्किल है, क्योंकि इसमें ऊपर से तो कुछ पैरामीटर पता नहीं चलता जब तक पेशेंट को हार्ट अटैक वापस से ना आ जाए। एक प्लेटलेट एग्रीगोमेट्री करके टेस्ट होता है, उससे आप असेस कर सकते हो कि ये कितना आपकी बॉडी में इफेक्ट कर रहा है। पर ये टेस्ट थोड़ा कम्बरसम है, थोड़ा कॉस्टली है, इसलिए रूटीनली इसको नहीं करते हैं। कुछ हॉस्पिटल्स ने पहले ज़माने में इंट्रोड्यूस किया था कि इसको रूटीनली यूज़ करते थे, पर आजकल क्योंकि न्यूअर एंटीप्लेटलेट्स इतनी ज़्यादा कॉमनली यूज़ होने चालू हो गई हैं कि अब आजकल इसको उतना टेस्ट को करते नहीं है। और clopidogrel का जहाँ तक सवाल है कि ज़्यादातर ये हार्ट अटैक होने के बाद जब स्टेंट अपना चार पाँच पुराना महीना पुराना हो जाए तभी इस दवा को ज़्यादातर स्विच ओवर किया जाता है। तो उस टाइम पे क्या है, अगर दवा ने असर कम भी किया तो भी उतना फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उस टाइम तक स्टेंट के ऊपर एंडोथीलियम की लेयर जम चुकी होती है, तो स्टेंट में clotting आने का चांस वन परसेंट से भी कम होता है। तो वैसे केस में अगर बाई चांस clopidogrel ने कम असर भी किया तो भी उतना फ़र्क नहीं पड़ता, इसलिए चार छः महीने के बाद clopidogrel को हार्ट अटैक के बाद चालू किया जाता है। पहले चार छः महीने ज़्यादातर लोगों को clopidogrel के बदले उससे जो स्ट्रॉन्गर मेडिसिन है यानी टिकाग्रेलर और प्रासुग्रेल वही देना प्रेफर करते हैं। इसके अलावा इसका दवा का कुछ इंट्रैक्शन जो है, कुछ एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन है जैसे एसिटालोप्राम, फ्लॉक्सेटिन, सर्ट्रालिन, ये सारे मेडिसिन से भी इसका इंट्रैक्शन है। एक एंटीबायोटिक रिफैम्पिन, इससे भी इसका इंट्रैक्शन है। कुछ ब्लड थिनिंग मेडिकेशन है जैसे विटामिन के एंटागोनिस्ट से warfarin और कोम एसिट्रॉम या कोमरिन, उससे भी इसका थोड़ा सा इफेक्ट आ सकता है, इंट्रैक्शन हो सकता है। और दूसरे जो जो खून पतला करने की दवाएं जैसे aspirin है और एनएसएड ग्रुप ऑफ मेडिसिन है जैसे आइबुप्रोफेन है, नेप्रोक्सिन है, इंडोमिथैसिन है, डाइक्लोफेनाक है, इनसे भी थोड़ा सा इसका इंट्रैक्शन हो सकता है। तो इसलिए ये सारी मेडिसिन को थोड़ा सा देख के लेना चाहिए। बाकी मल्टीविटामिन और हर्बल प्रोडक्ट्स के साथ भी अगर इसको आप ले रहे हैं तो थोड़ा सा सोच के लीजिए, क्योंकि दवा का थोड़ा सा इंट्रैक्शन होने का चांस ज़्यादा है और अगर लिवर पे बाकी कोई दवा ऐड करती है तो इस दवा का काम इनहिबिट हो सकता है। लिवर किडनी डैमेज वाले पेशेंट में इसका दवा का नॉर्मली स्टैंडर्ड डोज ही दिया जाता है, पर अगर किसी को ब्लीडिंग रिस्क ज़्यादा हो तो फिर उसमें डोज कम किया जा सकता है। ज़्यादातर इसका डोज जो लाइफ टाइम दिया जाता है वो 75 मिलीग्राम्स पर डे डोज दिया जाता है। और जब पेशेंट हार्ट अटैक के साथ आता है तो इनिशियली उसको 300 मिलीग्राम या 600 मिलीग्राम का लोडिंग डोज देते हैं। कुछ दिनों तक या कुछ हफ्तों तक कुछ डॉक्टर्स डबल डोज भी देते हैं, यानी 150 मिलीग्राम्स पर डे भी देते हैं। बाद में 75 milligrams per day life time continue करते हैं। अगर किसी पेशेंट को ब्लीडिंग रिस्क ज़्यादा है या आप खून पतला करने की एक दवा कंटिन्यू करना चाहते हैं तो aspirin या clopidogrel दोनों में से एक दवा को आप लाइफ टाइम कंटिन्यू करते हैं। फॉरेन कंट्रीज़ में जहाँ aspirin बहुत सस्ती है, clopidogrel बहुत महंगी है, वहाँ पे वो लोग कॉस्ट इफेक्टिव नेचर को देख के लाइफ टाइम लोग को aspirin कंटिन्यू करते हैं और clopidogrel को बंद कर देते हैं। इंडियन कंट्रीज़ में जहाँ aspirin दो तीन रुपए की आती है, clopidogrel पाँच सात रुपए की आती है, बहुत कॉस्ट में डिफरेंस नहीं है, तो वहाँ पे हम ज़्यादातर clopidogrel को लाइफ टाइम प्रेफर करते हैं, aspirin को बंद करने का प्रेफर करते हैं। उसका रीज़न ये है कि aspirin में कंपेरेटिवली थोड़ा सा गैस्ट्रिक इरिटेशन, एसिडिटी का साइड इफेक्ट और पेट में अल्सर होने का चांस ज़्यादा रहता है। clopidogrel पेट में उतना इरिटेशन नहीं करती है और प्लस थोड़ा इफेक्ट भी इसका aspirin से ज़्यादा है। तो ऐसे लोगों में हम दोनों में से एक को अगर चूज़ करना होता है तो इंडियन कंट्रीज़ में जहाँ कॉस्ट का इशू नहीं है वहाँ पे हम clopidogrel प्रेफर करते हैं, फॉरेन कंट्रीज़ में वो लोग aspirin को प्रेफर करते हैं। ज़्यादातर जैसा कि मैंने बोला हार्ट अटैक आने के बाद या आ, किसी को भी स्टेंट डाला है तो उस टाइम पे चालू किया जाता है, कुछ केसेस में तीन चार महीने के बाद चालू किया जाता है। जब भी मेडिसिन को दिया जाता है या इसका 300 से 600 मिलीग्राम का एक बार लोडिंग डोज दिया जाता है, उसके बाद ही इसको स्टार्ट किया जाता है। हार्ट अटैक आने से पहले प्राइमरी प्रोफाइलैक्सिस में सिर्फ हार्ट अटैक के इंसिडेंस को रोकने के लिए बहुत कम केसेस में यूज़ किया जाता है। अगर किसी को डॉक्यूमेंटेड ब्लॉकेज है या कोई हाई रिस्क पेशेंट है तो ही दिया जाता है, अदरवाइज नहीं दिया जाता। ज़्यादातर एक केस में दवा को लाइफ टाइम कंटिन्यू किया जाता है। अगर किसी पेशेंट को आ, कोई सर्जरी वगैरह होनी है या उसको ऑलरेडी कोई ब्लीडिंग हुआ है तो दवा को बंद किया जाता है और इसका इफेक्ट क्योंकि पाँच दिन तक रहता है तो पाँच सात दिन बंद रखना पड़ता है। फिर अगर ब्लीडिंग रुक जाए और बहुत ज़रूरी हो तो आप उसको रीस्टार्ट कर सकते हैं, नहीं तो कभी-कभी परमानेंटली बंद भी रखना पड़ता है। अगर कोई पेशेंट को नॉन कार्डियक सर्जरीज करनी है, जैसे कोई हर्निया हाइड्रोसील का आँख का ऐसा कोई सर्जरी करना है, तो वहाँ पे इस दवा को ऑपरेशन से चार पाँच दिन पहले बंद करके फिर ऑपरेशन के तुरंत बाद इसको स्टार्ट कर दिया जाता है। पर ऐसे केस में एंजियोप्लास्टी के तुरंत बाद और हार्ट अटैक के तुरंत बाद हम कोई भी सर्जरी को करना अवॉइड इसलिए करते हैं क्योंकि जैसे ही हम दवा बंद करते हैं हार्ट अटैक आने का चांस कई गुना बढ़ जाता है, स्टेंट में क्लॉट होने का चांस कई गुना बढ़ जाता है। तो वैसे पेशेंट्स को हम हिदायत देते हैं कि ये दवा को ऑपरेशन होने के पाँच सात दिन एटलीस्ट कंटिन्यू रखें, ऑपरेशन होने के पाँच सात दिन पहले बंद करके उसके बाद रीस्टार्ट करें। लेकिन ये ऑपरेशन को ही अगर पॉसिबल हो तो डिले करें, क्योंकि अगर आप ऑपरेशन एक आध साल तक डिले करते हैं तो थोड़ा हार्ट अटैक आने का चांस कम हो जाता है। एंजियोप्लास्टी के बाद स्टेंट करने के बाद पहला एक साल थोड़ा ज़्यादा डेंजरस रहता है, जिसमें अगर आप दवा को एक भी दिन मिस करते हैं तो थोड़ा जान का खतरा हो सकता है। इसके कॉमन ट्रेड नेम्स में ज़्यादातर प्लाविक्स है, क्लो, क्लोपिटैब है, क्लोपिलेट है, डीप्लैट है, क्लोपिवास है, सेरुविन है, प्लाजरिन है, क्लाविक्स है, ये सारे नाम के तरह से ये काफ़ी मार्केट की जाती है। इनमें से कोई भी मेडिसिन अगर आपको चल रही है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं, तो फिर आपको इस वीडियो के बारे में या इस टॉपिक के बारे में डिटेल में आपको पता रहे तो आपके लिए अच्छा है, एक बेसिक आइडिया आपको मिल जाएगा। आज के टॉपिक में हमने clopidogrel के बारे में बात की, ये काफ़ी कॉमन कार्डियक खून पतला करने की दवा है। होपफुली इसके बारे में आपको ज़्यादातर इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। अगर फिर भी आपको लगता है कि कोई टॉपिक या कोई पॉइंट रह गया है या कोई चीज़ पर मैंने कवर नहीं किया है तो आप उसको डिस्कस कर सकते हैं। यदि आपकी कोई कमेंट्स, क्वेरी, सजेशंस है या कोई और टॉपिक्स पर आप चाहते हैं वीडियोज़ बनाएं हम, या कोई आपकी पेशेंट रिलेटेड क्वेरीज है तो नीचे कमेंट सेक्शन में उनके बारे में बताएं, हम फ्यूचर में उन टॉपिक्स को कवर करने का प्रयास करेंगे। Thank you.